हमारे सनातन धर्म में जो भी होता है सबका एक साइंटिफिक कारण है। तिलक क्यों लगाते हैं, इसका भी साइंटिफिक रीजन है। साइंस इस बात को मानता है कि हमारा शरीर दो भागों में डिवाइड है, इसलिए लकवा जब आता है ना, पैरालिसिस, तो एक अंग को मारता है। हाँ या ना? मतलब हमारा शरीर दो भागों में डिवाइड है, जब भी लकवा आता है तो एक तरफ का अंग काम करना बंद कर देता है। मतलब हमारा शरीर दो भागों में डिवाइड है ना, साइंस मानता है, मेडिकल साइंस मानता है, और लकवा तो सब प्रत्यक्ष दिखा रहा है कि एक तरफ। इसका मतलब है हमारा शरीर, हमारे नाक के ये दो छेद है ना, ये बीच से एक भाग इस तरफ एक भाग इस तरफ, ये दो भाग बटे हुए हैं। ये मस्तक जो है हमारा दो भागों को ऐसे बांटता है। लेकिन जब माथे पर हम तिलक लगाते हैं, चंदन लगाते हैं, जो हम लकड़ी का चंदन घिसते हैं या फिर जो भी कुमकुम इत्यादि लगाते हैं, ये तिलक जो लगाते हैं ये दोनों को मिलाकर एक करने वाला है। आपको पता है जिनके माथे पर तिलक होता है उनका मन उन लोगों से ज्यादा शांत होता है जो कभी तिलक नहीं लगाते। आप कभी तिलक नहीं लगाते तो आपका मन ज्यादा अशांत होगा। मैं तिलक लगाता हूं तो आपकी अपेक्षा मेरा मन दस गुना शांत है, आपकी अपेक्षा मेरा मन शांत, क्योंकि मैं तिलक लगाता हूं, और जो लगाते हैं उनका शांत है। इसलिए साइंटिफिक साइंस कहता है कि मन शांत होता है। और आप लगा के देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। साइंस कहता है तिलक लगाओ, मतलब लगाना चाहिए। साइंस शास्त्र कहते हैं, साइंस तो आज आया, शास्त्र तो पहले से जानते हैं सब चीजें, इसलिए साइंस के हिसाब से भी तिलक लगाना चाहिए। कई लोग कहते हैं ये, ये हाथ में कलावा क्यों बांधते हो? अरे पागल, पहले के जमाने में ना वो गाड़ी आई थी तो वो गाड़ी स्टार्ट कैसे होती थी? उस समय रस्सी बांधो ऐसे तीन चार बार राउंड और हम्म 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 छोड़ दो तो स्टार्ट, भग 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 स्टार्ट होती थी कि नहीं? हाँ या ना? ऐसी गाड़ियों को देखा ना, वो पहले के जमाने में वो चलती, तीन चक्के की गाड़ी चलती थी जिस पर सवारी चलती थी, जब रिक्शा ऑटो कुछ नहीं चलता था। वो इस जमाने, आज के बच्चे तो वो गाड़ियां देखे ही नहीं होंगे, हमने तो खूब देखी है। आपके शहरों में चलती थी ना वो तीन चक्के वाली गाड़ी, <laughs> वो पीछे दो चक्के एक आगे और ऐसे उसका डिजाइन था ऐसे, क्या बोलते उसको, टेम्पू, उस जमाने की थी। हाँ, हम लोग उसको अलग बोलते थे। <laughs> बोलो बोलेंगे तो अब हंसेंगे। <laughs> चलो, तो मैया वो ऑटो वो देखा ना उस जमाने का, वो कैसे चालू होती थी बताओ?
उसके इंजन में रस्सी बांधी जाती थी और रस्सी बांध के खींची जाती थी, तब ना स्टार्ट हो जाता था। टेक्नोलॉजी तो यहीं से शुरू हुई है साहब, बाद में अपडेट होती गई। उसी प्रकार हमारे हाथ में ये जो कले कलावा बांधा जाता है, ये हमारी नाड़ियों में एक दबाव प्रकट करता है। यही तीनों नाड़ियां हैं, है ना, वात पित्त कफ की तीनों नाड़ियां यहीं से गुजरती हैं। तो ये कलावा जब दबाव बनाता है ना, तो दबाव जब चीज कोई भी चीज काम नहीं करती तो जरा सा दबाने से प्रेशर बनता है। तो इसको यहाँ पे कलावा धागा इसलिए बांधा जाता है ताकि यहाँ से नाड़ियों में प्रेशर बना रहे और खून का संचार शरीर में बराबर मात्रा में पहुंचता रहे। ये इसका साइंस है। मतलब धागा बांधने के पीछे भी साइंस है हमारे सनातन धर्म में। सारी दुनिया हाथ मिलाती थी, hello hi hello hi hello hi, लेकिन कोरोना के बाद सब लोगों ने हेलो हाय छोड़ दिया और नमस्कार करने लगे, भैया राम राम, दूर से नमस्कार नमस्कार। तो जो आज दुनिया अपना रही है वो हमारे यहाँ पहले से नमस्कार की परंपरा रही है, हाँ या ना? क्यों जी, नमस्कार की परंपरा रही है। हमारे यहाँ हाथ मिलाने की परंपरा नहीं रही, हमारे यहाँ तो नमस्कार करने की परंपरा रही है। तो ये जो परंपराएं लोग सीख रहे हैं, ये सब यहाँ भारत में ऑलरेडी हमारे यहाँ सब थी। इसलिए हर चीज़ का एक साइंस है। कोरोना ने बता दिया कि हाथ मिलाने से काम नहीं होगा, राम राम दूर से ही करो, है ना, यहाँ से। ये साइंस आज समझ में आया ना लोगों को। लेकिन हमारे हाथ ना मिलाना भी, हमारा नमस्कार करना भी एक साइंटिफिक था कि पता नहीं सामने वाला कौन सी बीमारी लिए बैठा, इसलिए दूर से नमस्कार करो, छूने की जरूरत। ये साइंस था। हमारा साइंटिफिक काम है सर। आप कोई भी सवाल कीजिए हमसे कि आप बताइए कि ये काम सनातन में क्यों करते हैं, मैं उसका साइंस बताऊंगा आपको। हमारे यहां सूर्य भगवान को जल चढ़ाया जाता है, क्यों चढ़ाया जाता है उसका भी बहुत बड़ा साइंस है। पहला कि सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के बहाने आपको विटामिन डी मिल जाएगा, पहला, जो कि कॉमन है, गहराई वाला बोल रहा हूं, सुनो। जब आप सूर्य भगवान को जल चढ़ाते हो और सूर्य की किरणें उस पानी से, धार से जब टकराती है ना, तो इंद्रधनुष तैयार होता है। इंद्रधनुष कैसे बनता है, सात रंग कैसे आते हैं? वो पानी जो आप सूर्य, ओम सूर्याय नमः सूर्याय नमः, जो जब पानी की धार मोटी सी गिर रही है, उससे जब सूर्य का प्रकाश टकराता है और प्रकाश टकराकर जब वो प्रकाश आपके शरीर में पड़ता है, भले एक सेकंड के लिए पड़े, पर वो पड़ा हुआ प्रकाश आपके शरीर को बहुत ताकत देने वाला है, वो प्रकाश बहुत बल देने वाला। इसलिए वो प्रकाश आपको मिले इसी बहाने, इसलिए जल चढ़ाना चाहिए। पाप पुण्य अपनी जगह छोड़ो, मैं साइंटिफिक बात कर रहा हूं, इसलिए जल चढ़ाओ।
कि वो प्रकाश जो है, जैसे ओस, सवेरे सवेरे जो ओस गिरती है, कहते हैं उसमें नंगे पांव चलने से आंखों की ज्योति बढ़ती है, बिल्कुल साइंटिफिक है। इसी प्रकार इसी प्रकार हमें सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के बाद ये सूर्य का प्रकाश पड़ा, यहां से छनके जो किरणें हमारे शरीर तक पहुंचेंगी, हमारी आंखों तक पहुंचेंगी, वो हमारे शरीर को बड़ा लाभ देंगी, इसलिए जल चढ़ाना चाहिए। हर काम के पीछे साइंस है।